हेलो गाइज, वेलकम तो माई YouTube चैनल, आज मैं आपको बताने वाला हूँ, हम लोग सीप और सीप, ब्लास्ट फार्नस से पीग आयरोनी क्यों नहीं बनाते हैं, डियराई पोसेस से हम लोग स्पॉंज आयरोन क्यों बनाते हैं, डियरेक्ट तो हम लोग पीग आयरोन भी बना स तो इसमें क्या है, इसमें है, सॉलिट से हम लोग क्या कर रहे हैं, सॉलिट इस्टेट में क्यों बनाते हैं, मतलब सॉलिट को हम लोग ग्यास के साथ रियक्ट करा रहे हैं, सॉलिट टू ग्यास का रियक्ट हो रहा है, उसके बाद वो क्या हो जा रहा है हमारा, वो हमारा इ iron ore रहे है वह इस पोग दिए और अगर फार्नेस की तो बलक्राइश में हम लोग क्या कर रहे आरण और लाइव इस्टर्न को क्षार्जिंग कर रहे उहां पर क्या हो रहा है हम लोग उसको में इसको मेल करें मतलब सॉलीड से पहले हम लोग उसको लीकुइड श्टेज में ले क्या है blast furnace का जो पोसेस है वो highly cost effective है और रही बात अगर DRI की तो DRI में हम लोग liquid stage में नहीं जा रहे हैं हम लोग क्या करने हैं उसको heating zone में एक sudden temperature तक उसको लेज के जा रहे हैं वहीं पर उसको gas के साथ react करा के हम लोग क्या कर रहे हैं sponge iron में ठीक है iron और से वो directly sponge iron में convert हो जाता है इसलिए इसको DRI पोसेस बोला जाता है यानि directly reduced iron इसमें कोई भी liquid iron या फिर liquid का stage का कोई case नहीं है यहाँ पर क्या हो रहा है solid to solid directly हमारा iron बन रहा है और blast furnace में क्या होता है solid to liquid liquid से फिर solid हम लोग पी गरन बनाते हैं blast furnace में हमारा cost effective ज्यादा रहता है यानि sponge iron से ज्यादा pure रहता है और जो हम लोग sponge iron को बना रहे हैं उस sponge iron को हम लोग क्या करते pak wäre SMS में जाकर ऊसको थोड़ा और ज्यादा प्यूरिफाई कर लेते हैं और रही बात हम लोग जो sponge iron बना रहे हैं उससे पहले हम लोग क्या करते हैं है धो types का sponge iron होता है mainly हमारा जो है iron ore sponge iron और एक है हमारा pallet sponge iron pallet sponge iron क्या है pallet है हमारा the waste material है जो والब een इसे बना रहे हैं ऊक्सिजन को रिड़्ीज कर रहे हैं तू इसमें फ andake percentage कम रहता है क्यों क्योंकि यह 10 ridiculous से हमारा बनता है जो हमारा coarse iron ore में हमारा fe ज़्यादा रहता है क्यों कि वो coarse particle है ठीक है वो fines यानि waste particles नहीं है जो waste particles है उसको हम लोग pallet बना रहे हैं उसके बाद उसको फिर charging कर रहे हैं वो हमारा pallet sponge iron बन जा रहे हैं और यहां पर हम लोग DRI में हम लोग क्या कर रहे हैं डॉलमाइट चार्ज करते हैं तो डॉलमाइट हमारा क्या करता है डॉलमाइट हमारा उसको reduce करने में सायता करता है और वो आगे जाके जब हमारा sms में जाएगा तो sms में जाने के बाद वो जब मतलब slack formation करेगा तो slack formation में हमारा dolomite बहुत ही अच्छा role play करता है और उसके साथ ही साथ हम लोग palette जब बनाते हैं तो palette में ही हम लोग क्या कर देते हैं lime add कर देते हैं तो lime add करने का मतलब है यह जब हमारा SMS में जाएगा SMS palette में वो तो strength provide करता है basicity भी provide करता है hardness भी देता है लेकिन वो जब हमारा SMS में जाएगा तब क्या करेगा वो हमारा SMS यानि still melting shop में जब हम लोग उसको melt करेंगे ठीके तब वो क्या करेगा तब हमारा वो slack formation करेगा अगर lime रहेगा तो lime क्या करेगा slack के formation में लाएगा अगर liquid iron का density ज़्यादा है तो वो क्या करेगा नीचे के तरब रहेगा और slack का density कम है वो उपर के तरब तहरेगा तो हम लोग उसको easily अलग कर सकते है ठीक है इसलिए हम लोग lime और dalamite हम लोग add करेगा हम लोग cold use करते है cold किसलिए use करते है pallet में हम लोग cold porosity purpose के लिए देते हैं और एक चीज है जो ओल हम लोग इस्पेसिली एड करते हैं वो है हमारा अगर पैलेट को हम लोग जब हीटिंग कर रहें तो क्या होता है अगर उसका अंदर में कोल नहीं है सपोस हम लोग बिना कोल का चला रहें तो वो अगर बाहर से हम लोग सफिसेंट टेंपरेचर दे रहे यानि रोटरी क्लिम पोसेस में जब वो जाएगा तो क्या करेगा फाइंस जनरेशन करेगा तो इसलिए हम लोग कोल को अगर देते हैं वह पर एड करते हैं तो वो अंदर से भी अच्छी तरह से बान होगा और पोरोसिटी जेनरेट करने से क्या होगा अंदर तक हीट पहु कच्छा रहा जाने से क्या होगा कच्छा रहा जाने से उसमें श्ट्रेंथ नहीं रहेगा वो हमारा डियाराई में जाकर फिर से फाइंस जनरेशन करेगा तो इसलिए हम लोग का कोल बहुत ही इंपोर्टेंट है जैसा कि हम लोग यहां पर बेंटोराइट भी आड कर रहे ह प्यारे वहाँ पर बेंटोराइग इतना इंपोर्टन्ट है हमारा कोल भी उतना ही इंपोर्टन्ट है तो गाइज आज के लिए बस इतना ही फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में चलिए ट्राटा बाई गाई